Hello friends, आप सभी को KOK the key of knowledge channel में स्वागत है। जो भी फ्रेंड वीडियो देख रहे हैं उन सभी से विनम्र निवेदन है कि वो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर दबाएं, क्योंकि जो भी वीडियो आएगी वो आप तक जल्द पहुंच जाए। चलिए चलते हैं आज के इंपॉर्टेंट टॉपिक पे। आज का टॉपिक है लोहड़ी का पर्व क्यों मनाया जाता है और इस पर्व को कैसे मनाया जाता है। फ्रेंड्स, आप सभी को बता दूं, पंजाब और हरियाणा समेत उत्तर भारत के कई बड़े क्षेत्र में तेरह जनवरी को लोहड़ी का त्यौहार बहुत ही धूमधाम के साथ मनाया जाता है। लोहड़ी का पर्व उत्तर भारत खास तौर पर पंजाब एवं हरियाणा के क्षेत्र में धूमधाम से मनाया जाता है। लोहड़ी के दिन लोग एक साथ इकट्ठा होकर आग के चारों तरफ नाचते हैं, गाते हैं और खुशियां मनाते हैं। आपको बता दें कि लोहड़ी के पर्व में सूखे उपले, लकड़ी, रेवड़ी का विशेष महत्व है। इस दिन लोग एक दूसरे को रेवड़ियाँ बांटते हैं। लोहड़ी का पर्व किसान के लिए किसी बड़े उत्सव से कम नहीं है। इस दिन फसल की कटाई और बुआई का समय शुरू होता है। लोहड़ी की आग में अग्नि देवता तथा सूर्य देवता को नई फसल के तौर पर तिल, रेवड़ी, मूंगफली, गुड़ आदि चीज़ अर्पित करते हैं। आपको बता दें कि लोहड़ी का त्यौहार नई फसल के आगमन और खेती में नई फसल की बुआई की खुशियां में मनाते हैं। इस दिन लोगों नई फसल के लिए भगवान को धन्यवाद देते हैं और खुशियां मनाते हैं। पंजाब में नवविवाहित जोड़े या बच्चे की पहली लोहड़ी बहुत ही अहम होती है। इस दिन उसको शुभकामनाएं एवं उपहार दिए जाते हैं। लोहड़ी की त्यौहार शरद ऋतु के अंत में मनाया जाता है। लोहड़ी का पर्व किसान को अर्पित है। इस वक्त रबी की फसल कटकर आती है तथा नई फसल की बुआई की जाती है। शुरू करने से पहले लोहड़ी का जश्न मनाया जाता है। इस दिन किसान प्रार्थना करते हैं कि उनकी आने वाली फसल बहुत ही अच्छी हो। लोहड़ी का त्यौहार शाम के समय मनाया जाता है। इस त्यौहार पर मूंगफली, गुड़, तिल और गाजर खाया जाता है। घर के सभी लोग शाम के समय घर के बाहर लोहड़ी जलाते हैं। इसी लोहड़ी में मूंगफली, गाजर, तिल तथा मक्का डालकर इसकी परिक्रमा करते हैं। इसके साथ ही परिवार के लोग लोहड़ी के चारों ओर परिक्रमा करते हुए लोकगीत गाते हैं। यह त्यौहार एक शादीशुदा जोड़ों जोड़ों के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण होता है। नए शादीशुदा जोड़ों लोहड़ियों की अग्नि में आहुति देकर अपनी खुशहाल जीवन की प्रार्थना करता है। फ्रेंड्स, आप सभी को Happy Lohri.